आज हम समुद्र के सबसे मनोरम जीवों में से एक समुद्री घोडे का पता लगाने के लिए समुद्री जीवन की आकर्शक दुनिया में गोता लगाएंगे आश्चरे चकित होने के लिए तैयार रहें क्योंकि हम इन असाधारन प्राणियों के बारे में दस और चोकाने वाले तथ्य उजागर करेंगे यदि आपको लगता है कि आप समुद्री घोडों के बारे में सब कुछ जानते हैं तो फिर से सोचें ये मंत्र मुग्द कर देने वाले तथ्य आपको प्रकृती के चमतकारों से आश्चरे चकित कर देंगे तो बिना किसी देरी के आए इस सहसिक कारे पर निकले और समुद्री घोडों के दिल्चस प्रहसियों के बारे में और जाने समुद्री घोडे एक मात्र प्रजाती में से एक हैं जहां नर बच्चों को पालता है समुद्री घोडों की सबसे अनोखी विशेश्तावं में से एक ये है कि नर बच्चों को पालते हैं, मादाए नहीं मादा समुदरी घोड़ा अपने अंडे नर के पेट पर एक थैली में जमा करती है जहां वे निशिचित होते हैं और तब तक विक्सित होते हैं जब तक वे पैदा होने के लिए तैयार नहीं हो जाते इसके बाद नर समुद्री घोड़ा बच्चों को जन्म देने के लिए प्रसर पीड़ा से गुजरता है जिसमें कई घंटे लग सकते हैं ऐसा माना जाता है कि यह अनुकूलन नर के लिए अपनी संतानों के अस्तित्व को सुनिश्चित करने के एक तरीके के रूप में बिक्सित हुआ है क्योंकि वो उनकी रक्षा और देखभाल तब तक कर सकता है जब तक कि वे खुद की रक्षा करने के लिए पर्याप्त मजबूत ना हो जाए समुद्री घोड़ों की पूछे प्रिहंसाइल होती है समुद्री घोड़ों में एक अनोखा अनुकूलन होता है जो उन्हें अपने वातावरण में मौजूद वस्तूओं को उनकी प्रिहंसाइल पूछ से पकड़ने की अनुमती देता है अधिकांच अन्य मचलियों के विप्रीत समुद्री घोड़ों के पास तैरने में मदद करने के लिए तैरने वाला ब्लेडर नहीं होता है इसलिए वे तेज धाराओं में बहने से बचने के लिए समुद्री शैवाल, कोरल रीफ्स या अन्य संरचनाओं को पकड़ने के लिए अपनी पूँच पर निर्भर रहते है समुद्री घोड़े की पूँच आपस में जुड़ी हुई हड्डियों की एक श्रिंखला से बनी होती है और अविश्वसनिय रूप से लचीली होती है जिससे वे इसे वस्तूओं के चारो और लपेट सकते हैं और कसकर पकड़ सकते हैं क्या आपको पता है समुद्री घोड़े चलावरण में माहिर होते हैं जो अपने परिवेश के साथ घुलने मिलने के लिए रंग और बनावट बदलने की अपनी ख्शमता का उप्योग करते हैं यह अनुकूलन उन्हें शिकार और घात लगाकर बैठे शिकारियों से बचने में मदद करता है समुद्री घोड़ों में क्रोमेटो फॉरस नामक विशेश त्वचा को शिकाए होती हैं जिनमें रंग द्रव्य होते हैं जिनें विभिन रंग और पैटन बनाने के लिए विस्तारित या अनुबंधित किया जा सकता है इसके अतिरिक्त उनके शरीर पर छोटे काटे और उभार होते हैं जो उनके आसपास के पौधों और जानवरों की बनावट की नकल कर सकते हैं जिससे विशिकारियों के लिए लगभग अद्रिश्य हो जाते हैं समुदरी घोडों की द्रिश्टी उतक्रिष्ट होती है समुदरी घोडों की आँखें जानवरों के सामराज्य में सबसे प्रभावशाली होती है उनकी आँखें उनके सिर के किनारों पर स्थित होती है जिससे उन्हें लगभग 360 दिगरी का दृशित शेत्र मिलता है इसका मतलब ये है कि वे अपने आसपास की लगभग हर चीज देख सकते है जो शिकारियों को पहचानने और भोजन खोजने दोनों के लिए बहुत सहायक है समुद्री घोड़े अपनी आँखों को एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से घुमा सकते हैं जिससे वे अपने परिवेश को और भी अधिक प्रभावी धंक से स्कैन कर सकते हैं इसके अतिरिक्त समुद्री घोड़ों में प्रतेक आँख पर अलग-अलग धान केंद्रित करने की क्षमता होती है जिससे उन्हें दूरी का सटीक अनुमान लगाने में मदद मिलती है शिकार को पकड़ने के लिए यह महत्वपोड है क्योंकि समुद्री घोड़े अक्सर छोटे, तेज गती वाले जानवरों को खाते है उनकी आँखें उनके मस्तिश्क के आकार के समान होती है उनकी आँखें वास्तव में उनके तैरने वाले ब्लेडर से जुड़ी होती है जो उन्हें उल्टा तेरते समय भी अपनी आँखों को पानी की सतय के स्तर पर रखने की अनुमती देती है समुद्री घोड़े साथी ढूंडने के लिए अपनी उतकरिष्ट द्रिष्टी का उप्योग करते है क्योंकि वे लंबी दूरी से एक दूसरे के रंग और पैटर्न देख सकते है समुद्री घोड़ों को मानविये गति विधियों से खत्रा है दूर्भाग्य से समुद्री घोड़ों को मानविये गति विधियों से कई खत्रों का सामना करना पड़ रहा है उनके आवास जैसे कोरल रीफ्स और समुद्री घास के बिस्तर, प्रदूशन, जलवायू परिवर्तन और तटिये विकास के कारण नश्ठ हो रहे है समुद्री घोड़ों को एक्वेरियम व्यापार, पारंपरिक चिकित्सा बाजारों और क्यूरियोस या स्मुरिती चिन्द के रूप में भी लक्षित किया जाता है परिणा मस्वरू कई समुद्री घोड़ों की प्रजातियों को अब संकट ग्रस्त या खत्रे में माना जाता है यह महत्वपोर्ण है कि बहुत देर होने से पहले हमें इन अद्वितिय और आकर्शक प्राणियों की रक्षा के लिए कारवाय करने की जरुरत है समुद्री घोड़ों का पाचन तंत्र अनोखा होता है समुद्री घोड़ों में एक अनोखा पाचन तंत्र होता है जो उनके छोटे जीवित शिकार के आहार के अनुकूल होता है उनके पास पेट नहीं होता है, इसलिए उनका भोजन सीधे उनके मुह से उनकी आतों तक जाता है इसका मतलब ये है कि उन्हें आवश्यक पोशक तत्व प्राप्त करने के लिए लगातार खाना जरूरी होता है समुदरी घोड़े आमतोर पर प्रती दिन 30 से 50 बार खाते हैं और वे एक ही दिन में 3000 छोटे क्रस्टेशियन्स तक खा सकते हैं समुदरी घोड़े का पाचन तंत्र भी बहुत कुशल होता है भोजन उनकी आतों से तेजी से गुजरता है और वे अधिकांच पोशक तत्वों को अव्शोशित करने में सक्षम होते हैं यह महत्वपोण है क्योंकि समुदरी घोड़े अपेक्शाकरिक छोटे जीव हैं और उन्हें उर्जा सनरक्षन की आवश्यक्ता होती है समुदरी घोड़ों का अनोखा पाचन तंत्र उनकई अनुकूलनों में से एक है जिसने इन आकरशक प्राणियों को समुदर में जीवित रहने और पनपने की अनुमती दी है समुदरी घोड़े अनोखे तरीके से चलते हैं समुदरी घोड़े मजबूत तैराक नहीं होते हैं और वे अन्य मचलियों की तुलना में बहुत अलग तरीके से चलते हैं वे खुद को आगे बढ़ाने और चलाने के लिए अपने प्रिष्ठिया पंक का उप्योग करते हैं, जो उनकी पीट पर स्थित होता है वे उपर और नीचे जाने के लिए फिन के कोड को भी बदल सकते हैं तैराकी की यह अनूठी शैली उन्हें मन्राने और एक ही स्थान पर रहने की अनुमती देती है जो शिकार करने और शिकारियों से बचने के लिए उप्योगी है समुदरी घोडों का एक विशेश मूह होता है समुदरी घोडों का मूह लंबा, संकीर होता है जो भोजन चूसने के लिए योग्य होता है उनके दात नहीं होते हैं, बल्कि उनके मुह में छोटे-छोटे नुकीले काटे होते हैं जो उन्हें शिकार को पकड़ने में मदद करते हैं उनके पास एक अनोखी जीब भी होती है जो बहुत तेजी से उपर और मीचे जा सकती है जिससे एक सक्षन बनता है जो छोटे क्रिस्टेशियन्स और प्लवक को चूसता है समुदरी घोड़े अपना आकार बदल सकते है समुदरी घोड़ों में अपने परियावरण के अनुसार अपना आकार बदलने की उलेक नियक शमता होती है वे तंग जगहों में फिट होने या शिकारियों द्वारा देखे जाने से बचने के लिए अपने शरीर को फैला या सिकोड सकते है वे अपने परिवेश से मेल खाने के लिए अपने मूह और पूंच के आकार को भी बदल सकते हैं जिससे वे अपने वातावरण के साथ घुलने मिलने में और भी बहतर हो जाते हैं हमें आशा है कि आपने इन दिल्चस्प तत्यों का गहराई से आनन लिया है जो इन नाजुक प्राणियों को इतना अनोखा बनाते हैं बता दें कि ये उल्लेखनीय समुद्री घुड़े प्राक्रितिक दुनिया में पाई जाने वाली व्यापक विवित्ता और सरल्ता की याद दिलाते हैं इस से पहले की हम अलविदा कहें सब्सक्राइब बटन दबाना और नोटिफिकेशन बेल बजाना याद रखे ताकि आप प्रकृति के चमतकारों के बारे में अधिक आकर्शक तथे जानने का कोई मौका न चुके साथ मिलकर हम पशु सामराज्जी के चमतकारों को साजा कर सकते हैं हमारे महासागरों के सामने आने वाले गंभीर मुद्दों के बारे में जागरुकता बढ़ा सकते हैं यदि आपके पास समुद्री घोडों के बारे में कोई महत्वपूर्ण जानकारी है तो हमें कमेंट्स में बताए इस रोमान्चक कारिय में हमारे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद और अगली बार तक हमारे बाकी वीडियोज एक्स्प्लो करते रहें, जिग्यासु बने रहें और प्राकृतिक दुनिया के जादू को संजोते रहें अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट factober.com को विजीट करें